मध्य प्रदेश में कांग्रेस सोमवार को लोकतंत्र सम्मान दिवस मना रही है। तीन साल पहले 20 मार्च 2020 को ही कांग्रेस सरकार गिरने के कारण तत्कालीन मुख्यमंत्री कमलनाथ को पद से इस्तीफा देना पड़ा था। भोपाल जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष कैलाश मिश्रा के तत्वाधान में कांग्रेस कार्यालय से पैदल मार्च भीमराव अंबेडकर प्रतिमा तक निकाला गया। कांग्रेस 20 मार्च को ना खुद भूली है, ना किसी को भूलने देगी। ये चुनावी साल है और इस साल वो बार बार ये तारीख दोहराती है। यही वो दिन है जब 15 महीने की कांग्रेस सरकार के मुखिया कमलनाथ को इस्तीफा देना पड़ा था। तब से वो लगातार बीजेपी पर सौदेबाजी की सरकार बनाने का आरोप लगा रही है। आज लोकतंत्र सम्मान दिवस पर कमलनाथ ने प्रदेशवासियों को संबोधित करते हुए फिर ये बात कही है।
कांग्रेस पार्टी जय जय कमलनाथ, जय जय कमलनाथ, जय कमलनाथ।
कैलाश मिश्रा ने बताया कि आज ही के दिन पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने इस्तीफा दिया था। मार्च 2020 को भाजपा सरकार ने खरीद फरोख्त कर विधायकों को खरीद लिया था और अपनी सरकार बनाई थी।
आज ही के दिन और आज का दिन हम लोकतंत्र के सम्मान के रूप में मनाते हैं। 20 मार्च 2020 को मध्य प्रदेश के हमारे पूर्व यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय कमलनाथ जी ने लोकतंत्र की खातिर अपना मुख्यमंत्री पद छोड़ा था और बीजेपी की सरकार ने, बीजेपी के नेताओं ने हमारे विधायकों को खरीद फरोख्त करके और अपनी सरकार बनाई। इसलिए आज का दिन आज का दिन हम लोकतंत्र के सम्मान का दिवस मनाते हैं।
भोपाल से उमेश यादव की रिपोर्ट।